भाइयों और बहनों, आपने भी मीडिया में देखा होगा, इस चौकीदार को गाली देते देते खुद नामदार का अपना किरदार खुलता जा रहा है। साथियों, नामदार ने इंग्लैंड में एक कंपनी बनाई थी जिसका नाम भी उनके कारनामों से बराबर मिलता जुलता है। कंपनी का नाम था बैक ऑप्स। बैक ऑप्स यानी कि Back Office Operations, ये उनकी कंपनी का नाम था। ये कभी सामने से ऑपरेशन नहीं करते, ये पर्दे के पीछे से ही ऑपरेशन करते हैं। पर्दे के पीछे चलने वाली इस कंपनी को दो हज़ार नौ में बंद कर दिया गया। लेकिन अब पता चला कि उस कंपनी में जो नामदार के पार्टनर थे उनको दो हज़ार ग्यारह में सबमरीन पनडुब्बी बनाने का ठेका मिल गया भारत सरकार की तरफ। सरकार उनकी, कभी वो कंपनी उनकी थी, कंपनी का मालिक उनका दोस्त था। अब Congress के नामदार से जनता पूछ रही है, आपको और आपके पार्टनर को तो सिर्फ दलाली का अनुभव था या लायजनिंग का अनुभव था, ये सबमरीन पनडुब्बी बनाने वाली लाइन में आप कैसे घुस गए, किसने मौका दिया? जब से ये कारनामे सामने आया है तब से नामदार और सारे राग दरबारी कोप भवन में चले गए हैं। साथियों, बोफोर्स तोप, हेलीकॉप्टर और अब सबमरीन पनडुब्बी, जितना खोदोगे, जल हो, थल हो, नभ हो, नामदारों के घोटाले के सूत्र खुलते ही जा रहे हैं। और मिशेल मामा तो अभी राज उगल ही रहा है।